तो दोस्तों अब हम देखेंगे तीसरे प्रश्न को। देखिए तीसरे प्रश्न में दो प्रश्न दिए जाते हैं, आपको दिखा देते हैं एक बार को, तो आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। तो ये है तीसरा प्रश्न जिसमें आपको दो प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें से केवल एक प्रश्न को आपको करना होता है और यह ढंग से नहीं दिखाई दे रहा है तो इसको हटाते हैं, कोई काम का है नहीं, ठीक है। तो इन दोनों में एक प्रश्न करना है। आइए देखते हैं कि जो प्रश्न है यहाँ पे हमने लिख रखे हैं। तो प्रश्न संख्या जो तीसरे का पहला वाला हिस्सा है, इसमें कह रहे हैं दो अंकों की एक संख्या तथा उसके अंक उलटने पर बनी संख्या के अंकों का योग और संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो संख्या ज्ञात कीजिए, ऐसी कितनी संख्याएं हैं। तो यहाँ पे जो संख्या है तो आपको हल करते वक्त तो पहले बात तो यहाँ पे माना, ठीक है, ऐसे करना पड़ेगा, इकाई का अंक ये देखना होगा और दहाई का अंक। अब देखो यहाँ पे इनका अंतर दो है तो आप क्या कह दो कि यक्स प्लस दो, अंतर दो है तो यक्स प्लस दो हो सकता है, संभव है, ठीक है। माइनस दो या फिर प्लस दो कुछ भी कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि प्लस दो या फिर माइनस दो ही किया जाए। प्लस दो भी कह सकते हो, अंतर है। अगर इकाई का अंक दो है तो दहाई इका दहाई का अंक उसका चार भी हो सकता है, ठीक है। और इकाई का अंक चार है तो उसका ये छः भी हो सकता है या फिर दो भी हो सकता है। तो ये बदल सकता है, कुछ भी हो सकता है, अंतर दो होना चाहिए, ठीक है। आठ है तो छः भी हो सकता है, आठ में से छः गया दो, ठीक है। और छः और आठ हो सकता है, छः आठ में से छः गया दो, कैसे भी हो सकता है, इसमें कोई कंपलसरी नहीं है कि ऐसा हो सकता है। तो अंतर अगर दो कहा जाए तो एक संख्या अगर यक्स हो गई तो दो, एक अंक अगर यक्स हो गया तो दूसरा अंक उसमें यक्स प्लस दो या फिर यक्स माइनस दो, कुछ भी कर लो, हो जाएगा, ठीक। इतनी बातें होती है। तो ये बातें समझ में आ गई होंगी मेरे ख्याल से। अंतर जब कहा जाए तो आप प्लस दो लें या फिर माइनस दो लें, कोई दिक्कत नहीं होगी, कुछ भी लेंगे हमेशा उत्तर सही आएगा। यहाँ पे अब हम संख्या की बात कर लेते हैं। संख्या में जो होता है, देखो दहाई का अंक में दस से गुणा करते हैं, इकाई अंक को जोड़ देते हैं। तो दहाई का अंक है यक्स प्लस दो, इसमें हम दस से गुणा कर देंगे और इकाई का अंक जो एक से जोड़ देंगे। दस एक कम दस यक्स प्लस दस दुनिया बीस प्लस यक्स दस एक ग्यारह यक्स प्लस बीस, ये संख्या हो जाएगी। और अंक उलटने पर प्राप्त संख्या, ये देख लेंगे। अंक उलटने पर जो संख्या प्राप्त होगी वो क्या होगी? तो भैया देखो अभी क्या है, दहाई में दस से गुणा करे थे, अब इकाई में दस से गुणा कर दो। इकाई की संख्या है एक्स, उसमें गुणा कर दिया दस से और दहाई का अंक हमने जोड़ दिया कुछ ऐसे। ये दस एक्स हो जाएगा, प्लस एक्स हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा, दस एक ग्यारह एक्स प्लस दो हो जाएगा। अब संख्या और अंक उलटने पर प्राप्त संख्या, यहाँ पे दिया गया है संख्या तथा अंक उलटने पर प्राप्त बनी संख्या, ठीक है, का योगफल कितना है, छाछठ है। तो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या कह रहे हैं कि संख्या, संख्या प्लस अंक उलटने पर बनी जो संख्या है इनका योगफल कितना है, वो छाछठ है। तो संख्या हमारी ग्यारह एक्स प्लस बीस थी, प्लस अंक उलटने पर जो संख्या प्राप्त हुई है वो ग्यारह एक्स प्लस दो है बराबर छाछठ। अब ग्यारह एक्स ग्यारह एक्स जोड़ करके बाईस एक्स, बीस दो बाईस बराबर छाछठ, बाईस को उधर भेज दीजिए। तो, तो मुझे लगा था ये द्विघात समीकरण बनेगा, पर ये तो बहुत सस्ते में नहीं पड़ी है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। दो बाईस एक्स बराबर छाछठ माइनस बाईस हो जाएगा, जो कि चौवालीस हो जाएगा। तो बाईस एक्स दिखाई दे रहा है, एक्स बराबर चौवालीस बटे बाईस हो जाएगा, काट देंगे बाईस तो नहीं है चौवालीस, एक्स की वैल्यू दो हो जाएगी। अब हम आ जाते हैं संख्या पे। संख्या क्या थी, संख्या यहाँ पे देखो ग्यारह एक्स प्लस बीस थी, तो ग्यारह एक्स के जगह दो प्लस बीस, ग्यारह दूनी बाईस प्लस बीस बराबर बयालीस, ठीक है। और यहाँ पे अंक उलटने पर जो संख्या प्राप्त होगी अगर वहाँ पे रखा जाए, ठीक है, अंक उलटने पर बनी संख्या को अगर देखा जाए वो थी क्या, ग्यारह, ग्यारह एक्स प्लस दो, ग्यारह गुणते दो प्लस दो, एक्स का मान तो दो मिला था, ग्यारह दूनी बाईस प्लस दो यानी कि ये चौबीस हो जाएंगे। देखो यार बात यह आती कि बयालीस और चौबीस दोनों ऐसी संख्या हैं जिनके अंक उलटने पर जो भी संख्या बनेगी उनका योगफल कितना हो जाएगा, छाछठ हो जाएगा, और इनके अंकों का अंतर दो है। तो, तो अभीष्ट, अभीष्ट संख्या ये बयालीस या चौबीस हैं और ऐसी केवल दो संख्याएं संख्याएं हो सकती हैं। बयालीस या चौबीस, ये दोनों संख्याएं हो सकती हैं। अगर बयालीस सही उत्तर है तो बयालीस में चौबीस जोड़ोगे तो छाछठ हो जाएगा, चौबीस सही उत्तर है तो चौबीस में बयालीस जोड़ोगे तो छाछठ हो जाएगा। इनके अंकों का अंतर कितना है, दो है। तो ये आपका सही जवाब है। हालांकि अभी भी इसमें मुझे थोड़ा सा संकोच है इस बात को अच्छे तरीके से कहने में कि ये सही जवाब है, पर ठीक है, बस संकोच को मारो गोली, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। यहाँ पे हमको देखो सोने नूरी और सोने की आयु कितनी है पूछना हो, ज्ञात करना है। तो यहाँ पे माना से शुरुआत होती है, माना नूरी की आयु, आयु के साथ अगर हम वर्तमान शब्द जोड़ दें तो बेहतरीन होगा, वर्तमान आयु, ये यक्ष वर्ष हो जाएगा। और हमारा सोनू है, सोनू की वर्तमान आयु ये वाई वर्ष है। प्रथम शर्त के अनुसार, पहली शर्त क्या कह रही है वो भी कुछ समझने वाली बात होगी कि पाँच वर्ष पूर्व कितना भैया, पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व जो नूरी की आयु है, ये क्यों लिख रहा हूँ मैं, क्यों ही लिख रहा हूँ, तो, तो नूरी है कि आयु मैं दोबारा क्यों लिख रहा हूँ, छोटा की मात्रा क्यों नहीं लगा रहा हूँ। नूरी की आयु एक्स थी, उसमें से पाँच घटा देंगे, इतने साल की रही होगी ये। और सोनू, सोनू की आयु की अगर बात करें तो उसकी वाई थी, उसमें भी पाँच घटा देंगे, पाँच साल पहले ये मामला रहता है। अब जो नूरी की आयु है, नूरी की आयु मतलब यक्स माइनस पाँच, ये जो है वो सोनू की आयु, सोनू की आयु यानी कि वाई माइनस पाँच, सोनू की आयु की किसके साथ, सोनू की आयु की आयु, सोनू की आयु की तीन गुनी, जिसके साथ का उसी के साथ गुना, तीन गुनी बीच में बराबर। तो यक्स माइनस पाँच बराबर थ्री वाई माइनस पंद्रह, थ्री वाई को इधर भेज दो, यक्स माइनस थ्री वाई हो जाएगा, पंद्रह भी इधर भेज दो, माइनस पाँच प्लस पाँच पंद्रह हो जाएगा बराबर जीरो, पंद्रह में पाँच गिन zero, x minus three y plus दस बराबर जीरो हो जाएगा, जिसको समीकरण नंबर हम एक कहेंगे। अब द्वितीय द्वितीय शर्त के अनुसार। देखो शिशु मंदिर में जो भी पढ़, बच्चा पढ़ा होगा उसे पता होगा प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ, सप्तम, अष्टम, नवम, दसम। और आप दसवां, दसम कक्षा में हैं तो मैंने पढ़ा है तो इस वजह से मुझे पता है। दस वर्ष पश्चात, ये दस वर्ष पश्चात मतलब बाद की बात कर रहे हैं तो नूरी की जो आयु होगी वो क्या हो जाएगी, नूरी की यक्स थी उसमें दस जोड़ दीजिए, ठीक, वर्ष। और सोनू, सॉरी सोनू की आयु जो थी वाई उसमें दस जोड़ दीजिए, ये मामला बैठता है। अब नूरी की आयु हम एक तरफ लिख लेते हैं और सोनू की आयु भी एक तरफ लिख लेते हैं, कितना गुना है वो पढ़ते हैं। किस दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु, जो नूरी की आयु है वो सोनू की आयु की दोगुनी, किसकी, सोनू की दोगुनी। सोनू की कौन है, ये है, इसकी दोगुनी बीच में बराबर, बस ऐसे तरीका होता है। ये एक्स प्लस दस दिखाई दे रहा है, यहाँ पे दो से दो वाई प्लस दस दुनिया बीस इधर भेज दो, एक्स माइनस दो वाई हो जाएगा, ये प्लस में दस ये माइनस बीस हो जाएगा बराबर ज़ीरो। दस और बीस में घटाना कर दो, एक्स माइनस दो वाई यहाँ पे माइनस दस बराबर ज़ीरो, समीकरण नंबर दो कह दो। दोनों में एक्स एक्स का मान है, मस्त घटाना कर देते हैं। समीकरण एक में दो घटाने पर, दूसरा समीकरण घटाने पर, पहला समीकरण है एक्स माइनस थ्री वाई, उसमें प्लस दस बराबर ज़ीरो है। दूसरा है एक्स माइनस टू वाई, उसमें माइनस दस बराबर ज़ीरो। घटाते वक्त चिन्ह बदल देते हैं, ये कट जाएगा। यहाँ पे देखिए घटाना हो जाएगा, तीन माइनस में है, दो प्लस में हो गया, अब हो गया, इस वजह से घट जाएगा। तीन में से दो गया एक वाई, तीन बड़ा है इसके आगे माइनस है तो माइनस लगाएंगे। यहाँ पे दोनों लोग प्लस में हो गए, ये पहले प्लस में थे, ये माइनस में था, लेकिन अब प्लस में हो गया। तो दोनों जब प्लस में होता है तो प्लस बीस हो जाएगा बराबर जीरो, यानी दोनों जुड़ जाएंगे। बीस को उधर भेज देंगे तो माइनस वाई बराबर माइनस बीस प्राप्त हो जाएगा, माइनस माइनस काट देंगे तो वाई बराबर बीस प्राप्त हो जाएगा। वाई बराबर जब बीस प्राप्त हो गया है तो वाई किसकी आयु थी, वाई थी सोनू की आयु, तो सोनू के बीस हो गई। अब वाई का मान समीकरण एक में रख दो भैया, रखने पर। तो y का मान समीकरण एक, देखो x है माइनस है तीन है, y की वैल्यू अभी आपको मिली बीस, वही बीस y की जगह पे हम रख देते हैं, बीस हमने रख दिए प्लस दस बराबर ज़ीरो कर दिए। यक्स है बीस तीन साठ हो गया, माइनस साठ प्लस दस बराबर ज़ीरो, दस माइन प्लस में है साठ माइनस में घट जाएगा और बचेगा पचास, साठ बढ़ा इसके आगे माइनस है तो माइनस बराबर ज़ीरो, तो यक्स बराबर हो जाएगा पचास। अतः जो इसमें लोग थे नूरी की आय, नूरी की आयु जो है कि जो कि यक्स वर्ष हमने मानी थी, यहाँ पे देखेंगे वो है पचास वर्ष। और जो सोनू है, सोनू की आयु जो कि वाई वर्ष है, वाई हमने माना था बीस, मतलब वाई की वाई माना था और वाई की वैल्यू मिल गया है बीस, तो यहाँ पे लिख देंगे बीस वर्ष, ये आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। All right.